Welcome to new lesson. आज के लेसन में हम एक नया कैंपेन बनाएंगे स्क्रैच से। So please pay close attention. आप देखोगे कैसे कैसे सारा मैं कैंपेन बना रहा हूं ताकि आप सेम चीज फॉलो कर सको अपने बिजनेस के लिए, ठीक है। तो अभी मैं कैंपेन क्या बना रहा हूं, एक मैंने ये लैंडिंग पेज बनाया है बेकार सा, राइट, जस्ट ऐसी बनाया मैंने, और एक ये लैंडिंग पेज, ठीक है, ये थैंक यू पेज। तो ये है क्या? सो बेसिकली जैसे सपोज करो कि आपका स्कूल है, आपका स्कूल है से गुड़गांव में, है ना, गुड़गांव में आपका स्कूल है और आप अपने स्कूल के लिए ads रन कर रहे हो, अपने स्कूल में आप बच्चे चाहते हो उसके लिए आप ads रन कर रहे हो। तो ये उसका लैंडिंग पेज अगेन ये स्कूल के लिए नहीं है, जस्ट मैंने ऐसे ही कोई उठा लिया है, और ये उसका है थैंक यू पेज, ठीक है। तो ये हो गया मेरा लैंडिंग पेज, ये हो गया मेरा थैंक यू पेज, और ये रहा मेरा एड मैनेजर जहां से मैं एड बनाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ऑडियंस रिसर्च, ठीक है। इसके पहले मेरे को क्या करना था, इसके पहले मेरे को अपना रीमार्केटिंग टैग लगाना है अपनी वेबसाइट पे और कन, कस, अपना कन्वर्जन ट्रैकिंग करना है, ठीक है। वो दोनों आप पहले सीख चुके हो तो I am sure कि आप वो दोनों काम आसानी से कर लोगे, आप ट्रैक भी कर लोगे अपने पेजेस को और कन्वर्जन भी आप ट्रैक कर लोगे। तो हम सीधे करते हैं कीवर्ड रिसर्च। कीवर्ड रिसर्च करने के लिए मैं कहां जाऊंगा, मैं जाऊंगा tools and settings and then मैं जाऊंगा और देन मैं जाऊंगा कहां पे, मैं जाऊंगा कीवर्ड प्लानर पे और मैं जाऊंगा डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स पे, ठीक है। और मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, मेरा स्कूल कहाँ है, गुड़गांव में है ना, तो मैं डालूंगा स्कूल इन गुड़गांव और इसको मैंने किया गेट रिजल्ट्स। अब ये देखो ये आ रहे हैं रिजल्ट्स, स्कूल्स इन गुड़गांव एक हजार से दस हजार है, Salwan public school Gurgaon, best schools in Gurgaon, Shiv Nadar school in Gurgaon, Pathway Gurgaon, top schools in Gurgaon, top ten schools in Gurgaon, day school Gurgaon, नहीं डीएवी स्कूल गुड़गांव है, MAT school, Vega school, list of schools in Gurgaon, DAV Gurgaon, है ना, स्कूल्स इन गुरुग्राम। अब ये देखो एक ये जो अच्छा लग रहा है मेरे को, ये लग रहा है बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव और टॉप स्कूल्स इन गुड़गांव, ये दोनों सही हैं। स्कूल्स इन गुड़गांव तो है ही, बेसिक है बिल्कुल। तो best schools in Gurgaon, top schools in Gurgaon, ये दोनों जो हैं ये सही लग रहे हैं, ठीक है। प्लस ये देखो ऊपर और सजेस्ट कर रहा है, बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव आ रहा था, इसको भी ले लेते हैं ऊपर और अब करते हैं गेट रिजल्ट्स। अब देखो और सजेस्ट हो रहे हैं, टॉप टेन स्कूल्स इन गुड़गांव, इसको भी इंक्लूड कर लो और अब सर्च करो, ये देखो आ रहा है रिजल्ट।
ठीक है, तो ये तीन जो सबसे ज्यादा वो लग रहे हैं वो लग रहे हैं, पहला है बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव, दूसरा है टॉप स्कूल्स इन गुड़गांव, तीसरा है स्कूल्स इन गुड़गांव। तो इन तीनों को लेके हम कैंपेन बनाएंगे। तो आप देख सकते हो हम तीन एड सेट बना लेंगे, तीन सॉरी एड ग्रुप बना लेंगे। एक एड ग्रुप में मैं क्या टारगेट करूंगा, बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव, दूसरे एड ग्रुप में मैं करूंगा टॉप टेन स्कूल्स इन गुड़गांव, और तीसरे में मैं करूंगा स्कूल्स इन गुड़गांव। ठीक है, ये तीन हो गए बड़े ही इजी तरीके से। तो मैं सीधे साइड में एक और मैं गूगल एड अकाउंट का अपना टैब खोल लेता हूं। और अब मैं क्या करूंगा, देखो बहुत ही ज्यादा आसान है, मैं जाऊंगा कैंपेन्स पे, मैं करूंगा प्लस न्यू कैंपेन, और मैं करूंगा create a campaign without a goal, और देन मैं करूंगा सर्च, और यहां से मैं करूंगा कंटिन्यू, और यहां पे मैं लिखूंगा स्कूल एडमिशन। ठीक है, सर्च हटा दूंगा, डिस्प्ले नेटवर्क हटा दूंगा, मोर सेटिंग्स पे जाऊंगा, कुछ नहीं करना, तीनों को मुझे टच नहीं करना है। स्टार्ट एंड एंड डेट है तो आप कर सकते हो, हमारे में हम आज से ही करना चाहते हैं तो हमें कुछ करना नहीं, एंड डेट हमें कुछ डालना नहीं, आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। कैंपेन यूआरएल को यहाँ पे कुछ नहीं करना, ये मैं आपको एक अगले लेसन में आपको समझा दूंगा, अगला नहीं नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेसन में आपको समझा दूंगा यूआरएल ऑप्शंस के बारे में। डायनामिक सर्च ads हमें कुछ नहीं करना, ये आपको मैं समझा दूंगा अगेन क्या है। लोकेशन दिल्ली है, इसको चेंज किया और इसको मैंने किया गुड़गांव, गुड़गांव को यहां से करोगे टारगेट, ठीक है, और लोकेशन ऑप्शन में डाल दोगे पीपल इन और regularly in your targeted location. ठीक है, ये ले लिया मैंने। लैंग्वेज ऑल लैंग्वेज रखोगे, ऑडियंस यहां से आपको कुछ नहीं करना है। बजट सपोज मैं खर्च कर रहा हूं डेली इससे हजार रुपए, बिडिंग का मैंने रखना है, देखो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सेलेक्ट बिड स्ट्रेटेजी डायरेक्टली, तो ये क्लिक करना है आपको, और यहां से आपको रखना है मैनुअल सीपीसी, और यार है ना एनहांस्ड सीपीसी, तो एनहांस्ड सीपीसी को हटा दो। अगर आप एनहांस सीपीसी को अनेबल रखोगे तो गूगल आपके बिड इंक्रीज कर सकता है, तो इसको हमने हटा दिया। शो मोर सेटिंग्स, आपको यहाँ पे भी कुछ नहीं करना है, और एड एक्सटेंशन अभी हम बनाएंगे नहीं, हमने किया सिंपल सेव एंड कंटिन्यू, बिल्कुल ही इजी। अब एड ग्रुप वन में क्या रखूंगा, तो एड ग्रुप वन देखो मेरा है बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव, तो ये मैंने उठाया और यहाँ पे मैंने ये लिख दिया। बिड देखो गूगल क्या बिड बता रहा है, अट्ठाईस से संतावन, हाईएस्ट बता रहा है संतावन। तो बेस्ट मैं क्या करता हूं, मैं हमेशा हाईएस्ट से भी ज्यादा रखता हूं ताकि मुझे सबसे ज्यादा इंप्रेशन मिले। तो मैंने रख दिया सिक्सटी। कीवर्ड था मेरा बेस्ट स्कूल्स इन गुड़गांव, तो यहाँ पे मैंने कीवर्ड अपना लिख दिया और आगे पीछे मैं इनके लगा दूंगा ये ब्रैकेट्स, ये ब्रैकेट्स, ठीक है, ताकि ये क्या हो जाए, ये हो जाए एग्जैक्ट मैच, ठीक है, एग्जैक्ट मैच। और देन मैं करूंगा सेव एंड कंटिन्यू। अब मैं यहाँ पे अपना लिखूंगा फाइनल यूआरएल। फाइनल यूआरएल क्या है मेरा, ये, यहाँ पे डाल दिया मैंने, हेडलाइन वन लिख दिया मैंने। मेरा कीवर्ड क्या था, देखो मेरा कीवर्ड था बेस्ट स्कूल इन गुड़गांव, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया best schools in Gurgaon admissions open, इसको कर दो best school in Gurgaon admissions open, और यहाँ पे अपने स्कूल का नाम लिख दो, तो हमारे स्कूल का नाम है सॉफ्ट बी टू, ये लिख दिया मैंने। अब लिखना है बेस्ट डिस्प्ले पाथ, तो लिख दो यहाँ पे बेस्ट स्कूल और यहाँ पे लिख दो गुड़गांव, ठीक है। जो मेरा कीवर्ड है वही मैंने लिख दिया। यहाँ पे लिख दोगे description, soft B two is by far, नहीं ये लिख देते हैं इज दी बेस्ट स्कूल, या फिर लिख देते हैं looking for best school in Gurgaon for your child's bright future, look no further, look no further, click here to, click here to schedule a free counseling session with Soft B2 today, ठीक है, ये लिख दिया। अब एक चीज आपने ध्यान दी, जो मेरा कीवर्ड था उसको मैंने हेडलाइन में भी लिखा है, उसको मैंने डिस्प्ले पाथ में भी लिखा है और उसको मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिखा है, राइट। ये लिखना बहुत जरूरी है। इसे लिखने से होता क्या है कि यूजर को लगता है कि आपकी एड बिल्कुल रेलेवेंट है। क्यों रेलेवेंट है? क्योंकि यूजर जो ढूंढ रहा है वही उसे एड के अंदर दिख रहा है। तो वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। यूआरएल ऑप्शन का मैं कुछ करूंगा नहीं, और देन मैं इसे कर दूंगा सिंपल सेव एंड कंटिन्यू, और इसको मैंने कर दिया कंटिन्यू टू कैंपेन, ठीक है। अब वापस आओ अपने एड अकाउंट पे, वापस जाओ कैंपेन पे, ये रहा मेरा स्कूल से स्कूल एडमिशन, इस कैंपेन को सेलेक्ट करो, इसके अंदर ये रहा मेरा एक एड ग्रुप, और इस एड ग्रुप के अंदर ये मेरा कीवर्ड है और ये रहा मेरा एड, ठीक है। एक एड है। अब मैं एक एड और बनाता हूं। वो एड मैं कैसे बनाऊंगा, तो इसी को मैं करता हूं यहां से कॉपी और यहीं पे करता हूं इसको मैं कंट्रोल वी पेस्ट, और ये मैं सेलेक्ट करता हूं कैंपेन और एड ग्रुप, और इसे कर देता हूं मैं डन, और इसे कर देते हैं यहाँ पे पेस्ट।
ठीक है, अब ये देखो दूसरी ऐड आ जाएगी। ओके, ऐड पेस्ट नहीं हुई तो एक बार वापस जाते हैं। ओके ओके, ये ऑलरेडी वो था इसलिए नहीं हुआ। ओके, तो एक बार फिर से करो कंट्रोल वी और डन करो, ये कर दो create duplicate. If ad already exists in destination create duplicate, और इसे कर दो पेस्ट। ठीक है, ये ऐड पेस्ट हो गई। अब इसको हम कर देते हैं चेंज। ठीक है, एक ऐसे रहने देते हैं, इसको हम कर देते हैं चेंज। यहां से क्लिक करते हैं और इसको कर देते हैं एडिट, और इसको हम कर देते हैं अपने हिसाब से चेंज। चेंज क्या करेंगे, बेस्ट स्कूल इन गुड़गांव में रखना है, हम डिस्क्रिप्शन चेंज कर देंगे। ठीक है, डिस्क्रिप्शन क्या कर देंगे, if you are looking for a best school in Gurgaon then your search ends with soft B2। Exactly ये उतना अच्छा डिस्क्रिप्शन नहीं है यूजर के हिसाब से, बट अगेन जस्ट मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। और दूसरा हम ऐसे रहने देते हैं और इसको कर देते हैं, मैंने सेव एंड ऐड अदर कर दिया, वो नहीं करना था मुझे, तो मैं यहाँ पे इसे कर देता हूँ कैंसिल और इसे कर देता हूँ येसली। तो देखो दो एडें बन गई। ठीक है, एक ये दूसरी है, एक ये दूसरी है, बहुत ही सिंपल, राइट। तो वापस आओ, वापस जाओ कैंपेन पे और इसको सेलेक्ट करो। अब हमने तीन कीवर्ड देखे थे, ये तो एक एड ग्रुप बन गया हमारा। अब हमें और एड ग्रुप बनाने हैं। अगला कौन सा कीवर्ड है, ये वाला कीवर्ड यूज करना है हमें। ठीक है, तो अब मैं क्या करूंगा, बहुत ही सिंपल है, इस एड ग्रुप को मैंने किया यहाँ पे कॉपी, ठीक है, और इसे मैंने कर दिया यहीं पे paste, control V. School admission मैंने सेलेक्ट किया, इसी कैंपेन के अंदर पेस्ट करना है, और इसे मैंने किया done. Pause new ad groups, अगर आप पॉज करना चाहते हो एड ग्रुप को तो कर सकते हो, या फिर जस्ट पेस्ट कर दो। पेस्ट हो गया जी, ये देखो टू करके हो गया। अब हमारा दूसरा कीवर्ड क्या था, टॉप टेन स्कूल्स इन गुड़गांव, तो इसको ये करो, इसे क्लिक करो, इसके अंदर कीवर्ड क्या है देखो, बेस्ट स्कूल इन गुड़गांव, तो इसे क्लिक करो और टॉप टेन स्कूल इन गुड़गांव है ना, तो इसको कर दो टॉप स्कूल्स इन गुड़गांव, ठीक है। अब जाओ ads पे और इन दोनों ads को चेंज कर दो, सिंपल कर दो edit, best schools in Gurgaon है, इसको चेंज कर दो top schools in Gurgaon. Admission open, looking for best school in Gurgaon है, इसे कर दोगे टॉप स्कूल इन गुड़गांव और इसे कर दोगे सेव एड। हो गया, देखो टॉप टेन स्कूल्स ही हो गया, तो इसे वापस एडिट कर देते हैं, टेन कॉपी हो गया, तो इसे यहाँ से हटा दो और यहाँ से भी ये टेन हटा दो और इसे कर दो सेव एड, ठीक है, बहुत ही ज्यादा आसान। अब ऐसे इस वाली एड को भी आप चेंज कर सकते हो, राइट। इसको भी जैसे हमने ऊपर वाले को चेंज किया, एडिट और चेंज। अब अगर आप इसे कॉपी करके एक और एड बनाना चाहते हो तो अब एक हमने पहले तरीका सीखा था, ऊपर से इसे हम सेलेक्ट करके ऊपर कॉपी करते थे यहां से, है ना। एक दूसरा तरीका भी है और वो क्या है, इसे जस्ट यहां आओ और कॉपी एंड एडिट, इसे कॉपी करके इसे क्या कर सकते हो, एडिट। तो वापस यहां पे आओ, इस कैंपेन्स के अंदर आओ, स्कूल्स एडमिशन, और ये देखो अब दो हमारे एड ग्रुप बन गए इस कैंपेन के अंदर। तो जैसे ये दो एड ग्रुप बने हैं ऐसे ही आप क्या कर सकते हो, इन्हें डुप्लीकेट करके और एड ग्रुप बना सकते हो और उसके अंदर और ads बना सकते हो, राइट। तो मेक श्योर कि आप इसकी प्रैक्टिस कर रहे हो, एड ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहे हो। जो कल का लेसन हम करेंगे उस लेसन में हम क्या करेंगे, उस लेसन के अंदर हम यहाँ पे नेगेटिव कीवर्ड्स ऐड करेंगे, प्लस हम एक्सटेंशंस बनाएंगे, प्लस हम कुछ बिड मॉडिफायर्स डालेंगे, बिड एडजस्टमेंट्स डालेंगे, ठीक है। बट मेक श्योर कि आप आज प्रैक्टिस करो। क्या प्रैक्टिस करोगे, पहले तो लैंडिंग पेज बनाने की, देन एड कॉपी लिखने की, देन उस पे वेबसाइट ट्रैकिंग लगाने की, Google Ads की ट्रैकिंग लगाने की, देन कन्वर्जन ट्रैकिंग की और देन एड बनाने की। ट्रैकिंग का आपको पता है, जो सिंपल तरीका है वो है गूगल एनालिटिक्स के थ्रू कर सकते हो। गूगल एनालिटिक्स इंस्टॉल करो अपनी वेबसाइट पे और गूगल एडवर्ड्स और गूगल एनालिटिक्स को इंटीग्रेट कर दो और गूगल एनालिटिक्स के अंदर जाके आप अपना ट्रैकिंग ऑन कर दो, राइट, और वहां पे जाके रीमार्केटिंग ऑन कर दो ताकि वहां का सारा डेटा आपके Google Ads के अंदर आए और आप वहां से इजीली रीमार्केटिंग रन कर सको, राइट। प्लस आप गूगल एनालिटिक्स में क्या कर सकते हो, गोल्स बना सकते हो और गोल्स बना के उन्हें गूगल एनालिटिक्स के अंदर, सॉरी Google Ads के अंदर इंपोर्ट कर सकते हो एज अ कन्वर्जन, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है जिसके थ्रू आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप आज ये कैंपेन बनाने की प्रैक्टिस कर रहे हो। कल हम एक्सटेंशंस डालेंगे और बाकी चीजें डालेंगे इन कैंपेन्स के अंदर, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.